भाई और बैनों, हमारे लिए तो भारत माता की जय, यही हमारी भक्ति है और बंदे मात्रम का उद्गोस, यह हमारे जीवन की शक्ति है मा भारती की समर्दी, सुरक्षा और शान्ती का ही यह दाईत्व है, जिसे हम एक्सो तीस करोड भारतिय मिलकर के निभार रहे हैं लेकिन कुछ लोगों को इससे समस्या है, भारत माता की जय, और बंदे मात्रम से दिक्कत है क्या ऐसे लोगों की जमानत जबत होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए सात्यों यही वो लोग है, जिने भारत की बात करने से भी शिकायत है वो कहते है, मोदी आतंगबाद की बात क्यों करता है यह तो मुद्दा ही नहीं है, आप मुझे बताईए, राष्ट रक्षा और आतंगबाद, यह मुद्दा है की नहीं है मुद्दा है की नहीं है जिस बात की समझ आपको है, देश की जनता को है, वो इन स्वार्थी भूस वादियों को नहीं है महा मिलावट करने वालों, जिस आतंगबाद ने, स्री लंका में, साड़े तिन सो से जादा, मासुम लोगों को, इसी हफ्ते, उनकी जान ले ली क्या ये मुद्दा नहीं है क्या, हमारे आस्पडोस में ही आतंग की फैक्टरियां चल रही है और आतंगबाद कहते हैं मुद्दा नहीं है भाईयो भहनों, ये आतंगबाद का, अगर सबसे बड़ा नुक्षान किसी का हुआ है तो मेरे देश के गरीबों का हुआ है 40 साल पहले हमारे देश में, न नेताओं के साथ इतनी पुलिस लगानी पड़ती थी न रेलवे के डिब्बे चेक करने के लिए पुलिस लगानी पड़ती थी न बस अड़े पर पुलिस लगानी पड़ती थी न बाती-बाती की टेकनोलोजी लानी पड़ती थी न मंदीरों के सामने पुलिस लगानी पड़ती थी न मज्जिद के सामने पुलिस लगानी पड़ती थी, न गुरुद्वारे के सामने पुलिस लगानी पड़ती थी, हर कोई सामान ने जिन्दिगी जीता था आज जो पैसा गरीबों के लिए काम आना चाहिए, जिस पैसों से गरीबों के लिए स्कूल बनना चाहिए, जिस पैसों से गरीबों के लिए अस्पताल बनना चाहिए 40 साल से ये पैसे बम, बंदूक और पिस्तोल में हमें खर्च करना पढ़ रहा है और उपर से हमारे गरीब माबाब के बेटे जो सेना में जाते हैं, सुरक्षाबलों में जाते हैं, पुलीस में जाते हैं उनको 24 गंटे, 24 गंटे निंद नहीं मिलती, निंद भाईयो इतनी इनको मेहनत करने पड़ती है और एकाद गटना गट गई, तो उनकी तो बेचारों की नोकरी चली जाती है भाईयो बेहनों, ये आतंकवाद ने सबसे ज़्यादा नुक्षान हमारे गरीब भाईयो बेहनों का किया है जो उनको मिलना चाहिए था, वो पिस्तोल खरीदने में खर्च करना पड़ रहा है जो उनको मिलना चाहिए था, वो बंदूख लाने में जा रहा है और इसलिए भाईयों बहनों देश के गरीबों का बला करने के लिए भी आतंगवाद को खतम करना जरूरी है महा मिलावट करने वालों आपके लिए देश की सुरक्षा मुद्दा नहीं होगा लेकिन नए भारत में ये बहुत बड़ा मुद्दा है ये नया हिंदुस्तान है ये आतंग के अड़ों में घुश करके मारेगा साथियों इन लोगों की इसी सोच की वज़से दर्भंगा ने भी आतंग को बहुत करीबी से देखा है इन लोगों की इसी सोच की वज़से देश को आतंग का ऐसा मॉडूल मिला जिसने दर्भंगा की प्रतिष्ठा को नुक्षान पहुँचाया लेकिन वो तिन और थे आपका ये चौकिदार चौकना है न कोई मॉडूल रहेगा और नहीं कोई मिलिटन्ट बचेगा प्रतिष्ठा की चौके बचाओा झाल झाल